नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। मैं करुणा आज ये वीडियो लेकर आई हूँ ट्वेल्थ क्लास के पेंटिंग सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र। तो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, समकालीन कलाकार हम कहते हैं उन आर्टिस्ट को जो आर्टिस्ट आज की डेट में भी कला के क्षेत्र में बहुत से प्रयोग कर रहे हैं, और या फिर उन आर्टिस्ट को जो अभी जल्दी में ही जिनकी मृत्यु हुई है। ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा पुराने कलाकार को हम समकालीन कलाकारों की श्रेणी में नहीं रखते। आधुनिक कलाकार कला के क्षेत्र में वो सभी कलाकार हैं जिन्होंने बंगाल शैली में काम किया और उसके बाद के आर्टिस्ट, यानी बंगाल शैली के बाद के आर्टिस्टों को बोल दिया जाता है आधुनिक कलाकार। और बंगाल शैली हमारे यहाँ कब आई? बीसवीं शताब्दी में, यानी बीसवीं शताब्दी के बाद के कलाकार आधुनिक कहलाए, जिन्होंने पारंपरिक रूढ़िवादी कला को एक तरह से छोड़ दिया और त्याग दिया। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर आई है बेटा, छापा चित्र। आपने अभी तक चित्रों को पढ़ा, ठीक है, अब आप पढ़ेंगे छापा चित्रों को और छापाकारों को। ठीक है, अब छापा चित्र क्या होते हैं? चित्र और छापा चित्र में बस इतना सा अंतर है कि चित्र कलाकार एक बारी में एक ही बना पाता है, लेकिन छापा चित्र कलाकार एक बारी में कई बना सकता है। और कैसे बना सकता है? तो वो क्या करेगा कि किसी स्टेंसिल के माध्यम से उस चित्र का एक प्रिंट, फिर दूसरा प्रिंट, फिर तीसरा प्रिंट, ऐसे करके वो प्रिंट निकालते जाएगा। लेकिन वो कितने प्रिंट निकाल पाएगा, कितने छापा चित्र बना पाएगा, वो डिपेंड करेगा उस स्टेंसिल पे। ठीक है, अगर वो स्टेंसिल मजबूत होगा तो ज़्यादा प्रिंट निकलेंगे और कम मजबूत होगा तो कम छापा चित्र निकलेंगे। अब स्टेंसिल कौन-कौन से होते हैं और कब ये छापा चित्र हमारे अस्तित्व में आए? तो छापा चित्रों की सबसे पहली, मतलब छापा चित्र बनाने की जो सबसे पहली विधा थी, तकनीक थी, वो थी वुडकट। ठीक है, और ये वुडकट जो थी सबसे पहले कहाँ आई? चीन में आई, और चीन के बाद फिर हमारे यहाँ यानी भारत में भी आई। फिर वुडकट के बाद इंटेगिलियो, ली, इंटेगिलियो से पहले तो खैर लीनो आ गया, लीनो के बाद लिथोग्राफी आ गया। लीनो कट, लीनो एक रबड़ की शीट होती है, लिथोग्राफी एक पत्थर होता है जिस पे चित्रकार अपने चित्र को, मतलब छापाकार अपने चित्र को मतलब बनाता है और फिर उसके बाद उससे प्रिंट लेता है। इसके बाद इंटेग्लियो, इंग्रेविंग, एचिंग, ऑफसेट प्रिंटिंग, स्क्रीन प्रिंटिंग और ये सारी चीज़ें छापा चित्र में आती गईं, आगे आगे बढ़ती गईं। तो क्योंकि आप ट्वेल्थ लेवल पर हैं तो हमें इन सब चीज़ों को बहुत ज़्यादा डीपली से नहीं जानना है। हमें सिर्फ क्या जानना है कि छापा चित्रण की विधा भी होती है। अब आगे आप कोई चित्र पढ़ोगे और उस चित्र में ये देखोगे कि भाई इसको एचिंग तकनीक से बनाया गया है, तो आप ये बोलोगे एचिंग एक नया सा वर्ड हो जाएगा। तो ये एक छापा कला की तकनीक है, etching, intaglio, engraving, lithography, linocut. तो आपको सिर्फ ये नाम पता होने चाहिए, ठीक है। ये काम कैसे करता है ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो अब थोड़ा सा हम छापा कला के बारे में पढ़ लेते हैं। मैंने वर्बली जो बताया है वो तो है ही, और हम देख लेते हैं। तो एक समय था जब हम किसी कलात्मक कार्य की प्रतिलिपि या नकल नहीं बना पाते थे। ठप्पा विधि प्राचीन काल से ही सिक्के व मोहरे बनाने के लिए प्रयोग में लाई जाती थी, लेकिन इस तरह के कार्य को ललित कला यानी कि पेंटिंग्स में या फिर मूर्ति कला में शामिल नहीं किया गया था। हालांकि छापा चित्रकला का नवीन विकसित रूप है जो रेखाओं पर आधारित है। ये रेखाएं किसी मजबूत, अब आप देख लीजिए छापा कला किस पर आधारित है। अगर आपसे छापा कला के बारे में पूछा जाए, विशेषता पूछी जाए, तो ये रेखाओं पर आधारित है। ये रेखाएं किसी मजबूत चिकनी सतह, जो कि लकड़ी भी हो सकती है, धातु हो सकता है, कठोर कागज होता है या कोई अन्य पदार्थ भी हो सकता है, उस पर मन चाहे आकार व रूप के रूप में उकेरी जाती हैं। फिर छाप बनाने वाली विधि से कागज, कपड़ा या अन्य किसी सतह पर उसकी छाप लेकर छापा चित्र तैयार किए जाते हैं। यह विधि तब भी महत्वपूर्ण है जब इसे हम किसी छाप की एक से अधिक प्रतियों की हमें आवश्यकता हो। अगर हमें सिर्फ एक प्रति की ज़रूरत है तो हम चित्र बना लेंगे, लेकिन हमें ज़्यादा प्रतियां चाहिए तो हमें छापा चित्र तैयार करने पड़ेंगे। आवश्यक प्रतियां प्राप्त करने के बाद उसकी मूल प्रति को नष्ट कर दिया जाता है। किसी कलात्मक कार्य, सुलेखन कार्य या कृति की सामान्य कागज पर छाप लेना एक तरह की यांत्रिक विधि है। सबसे पहले किसी कलाकार द्वारा एक कठोर चिकनी सतह पर रेखाओं का मन चाहे आकार में जाल बनाया जाता है, जिसे ब्लॉक, स्क्रीन या नेगेटिव कहा जाता है। यह चित्र, यह किसी चित्र की मूल प्रति होती है। उसके बाद कागज या अन्य किसी सतह पर एक यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा इसकी छाप ली जाती है। रेखाओं को उकेरने, जाल बनाने के लिए कलाकार तांबे का प्रयोग करता है, जिंक का, पॉलीमर प्लेट का प्रयोग करते हैं। लिथोग्राफी का जो पत्थर है, एल्युमिनियम या पॉलीमर, इसका प्रयोग वो कर सकता है। वुडकट के लिए लकड़ी पर रेखाओं द्वारा चित्र उकेरा जाता है। लीनोकट, जो कि मैंने बताया कि एक रबड़ की, मोटी रबड़ की शीट होती है, उसमें हम लिनोलियम का प्रयोग करते हैं।
स्क्रीन प्रिंटिंग जो कि छापा कला की एकदम नवीनतम खोज है या कि बिल्कुल ही नई तकनीक है, इसके लिए हम प्रयोग में लाते हैं सिल्क का या सिंथेटिक कपड़े का। बेटा ये तो था छापा कला। अब हमारे सिलेबस में जो चित्र हैं, तो हमारे सिलेबस में चित्र है बच्चे, और ये बच्चे चित्र के चित्रकार हैं सोमनाथ होर, और इस चित्र को इंग्लिश में बोला जाएगा दी चिल्ड्रन, ठीक है। और इस चित्र को सोमनाथ होर ने बनाया है 1955 से लेकर 70 ईस्वी के बीच, और इस चित्र की श्रेणी रखी गई है समकालीन आधुनिक काल। इस चित्र को छापा कला की एचिंग और एक्वाटिंट विधि से बनाया गया है। तांबे की प्लेट पर इस चित्र को उकेरा गया है। जैसा कि एचिंग और एक्वाटिंट में मोस्टली तांबे की प्लेट ही प्रयोग में लाई जाती है। और ये वाला चित्र अगर आज आप देखना चाहते हो तो आप चले जाओ राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, यहाँ पर आपको ये चित्र मिल जाएगा देखने के लिए। तो पहले इस चित्र को ही देख लेते हैं। तो देखिए ऐसा दिखता है ये चित्र। इस चित्र में एक महिला और तीन बच्चे दिखाए हैं। महिला और तीनों बच्चों की शारीरिक संरचना एक कंकाल की तरह यहाँ पर दिखाई है, मतलब कि ये भूख से, गरीबी से, वेदना से सताए हुए हैं, ठीक है। और इनके साथ ही एक दूसरी महिला दिखाई गई है। उस महिला के पहनावे से लगता है कि वो संभ्रांत अमीर घर की महिला है। मतलब यहाँ पर दो क्लास के लोग दिखाए गए हैं, एक गरीब और एक अमीर। एक इतना गरीब है कि उसके पास खाने के लिए भी नहीं है और दूसरी के पास अच्छा खासा पैसा चित्रकार ने यहाँ दिखाने का प्रयास किया है, ठीक है। अब वो महिला उन लोगों की ओर देखते हुए या तो सहानुभूति नज़र से देख रही है या तो वो थोड़ा उनसे हेजिटेट हो रही है, है ना। इस तरह का भाव चित्रकार ने इस चित्र में दिखाया है। चित्र में कहीं पर भी आपको काले और सफ़ेद के अलावा तीसरा रंग नहीं देखने मिल रहा, यानी चित्रकार ने सिर्फ दो रंगों से इस चित्र को समेट दिया, ठीक है। रेखाओं का बहुत अच्छा प्रयोग किया है। तो इस चित्र के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो काले और सफ़ेद रंग की निक्षारित रेखाओं के सहारे इस विशिष्ट चित्र को तांबे की कठोर सतह पर सोमनाथ होर ने 1955-70 ईस्वी में बनाया। उनकी इस रचना में भुखमरी, कुपोषण, शोषण के शिकार एक गरीब प्रकार परिवार के संघर्ष व वेदना को दिखाया गया है। इस चित्र में तीन दुर्बल बच्चे और उनकी माँ को दिखाया गया है। बच्चों के चेहरे विकृत बनाए गए हैं। विकृत मतलब टेढ़े मेढ़े, है ना, जो कि क्योंकि हड्डियां ही हड्डियां हैं तो चेहरे पर कहाँ से ही सुंदरता दिखेगी, विकृति ही नजर आएगी। कमजोर शरीर से झांकती हुई पसलियां, कुपोषित फूले हुए पेट, झुकी हुई आंखें, दीनहीन दशा उनकी दिख रही है।
उनकी माँ जो स्वयं भी दीनहीन व कुपोषित है, अपने बच्चों के कंधे पर हाथ रखकर उन्हें ढांढस बंधाने का प्रयास कर रही है। एक लड़की उनकी ओर संभवतः दया भाव से देख रही है। चित्र में समतल सतह पर सफेद व निक्षारित भाग को काली रेखाओं के द्वारा दिखाया गया है। तो ये तो था आपका चित्र, बच्चे की चित्रकार ने उसमें क्या ही दिखाया है। अब आ जाते हैं सोमनाथ होर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो चित्रकार सोमनाथ होर का जो जन्म हुआ वो 1921 में हुआ, चटगांव जो कि बांग्लादेश में पड़ता है वहां पर हुआ। और ये एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने खुद ही कला की शिक्षा ली, मतलब इन्होंने किसी स्कूल कॉलेज से नहीं सीखा, ये खुद ही कलाकार थे और इन्होंने अपनी कला में धीरे-धीरे सुधार किया, है ना। ऐसे कलाकारों को बोलेंगे स्वप्रशिक्षित प्रतिभा संपन्न कलाकार। इसके अलावा सोमनाथ होर के जितने भी चित्र हम देखेंगे उन्होंने उन चित्रों में क्या दिखाया है? अकाल, भुखमरी, युद्ध, गरीबी। अधिकतर उनके सारे चित्र कंकाल बेस ही बने हुए हैं, मतलब हर चित्र में उन्होंने इसी तरह से गरीबी को या कंकाल के रूप में ही उस अवस्था को चित्रित किया है। और क्या हैं उनकी कृतियां? जैसे उन्नीस सौ तिरालीस में उन्होंने बनाया बंगाल के भयंकर अकाल को, 1971 में बनाया उन्होंने भारत और पाकिस्तान का युद्ध, और 1975 में बनाया उन्होंने वियतनाम में जो युद्ध हुआ था। उसके अंतर्गत उन्होंने चित्र कैसे बनाए? तो मानवता के विरुद्ध हो रहे अपराधों को या उससे जो परिस्थितियां उत्पन्न हो रही हैं, वेदनाएं उत्पन्न हो रही हैं, उन्होंने उनको चित्रित किया। यही उनके चित्रों के विषय थे। उनके चित्रों में क्या देखने मिलेगा? जितने भी मानव मिलेंगे या पशु आकृति मिलेंगी वो कंकाल के रूप में मिलेंगी, जैसा कि मैंने आपको बताया भी है। सोमनाथ ने अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के चलते चीनी काष्ठ चित्रकारी, यानी उन्होंने चीनी के बर्तनों पर भी चित्रकारी की है, लकड़ी वालों पर। उन्होंने लीनो कट भी किया है, यानी लीनो कट से भी छापा चित्र बनाए हैं। उन्होंने बहुरंगी काष्ठ उत्कीर्णन भी किया है, ईंटे गिलियो चित्र भी उन्होंने बनाया है। ये कलकत्ता के कॉलेज ऑफ आर्ट में तथा ड्राफ्टमैनशिप के प्राध्यापक भी रहे हैं। और दिल्ली के कॉलेज ऑफ आर्ट, देखो बहुत बड़ा कॉलेज है दिल्ली में कॉलेज ऑफ आर्ट, इसके छापा कला विभाग के विभाग अध्यक्ष भी रहे हैं, यानी कि एचओडी भी रहे हैं। इसके अलावा महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा तथा कला भवन शांति निकेतन के निरीक्षक भी बने। और उनके चित्रों में हमें क्या दर्द देखने को मिलता है, और कौन सा दर्द? जो लगभग इन्होंने महसूस किया अपने पूरे जीवन में।
अब सोमनाथ होर की प्रमुख कृतियां के कृतियों में क्या बनाते थे वो तो जान लिया, लेकिन कौन सी हैं? तो सबसे पहला birth of a rose, dream, standing girl in grief, refugees, uncalled beggar family and the children. The children वही वाली जिसको हम पढ़ रहे हैं। इनकी इन रचनाओं में उन्हें कई राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिले हैं। तो दोस्तों ये है आपका समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र का पहला चित्र और उनके चित्रकार, यानी कि छापा चित्र और छापाकार। तो बेटा ये जो आप देख रहे हैं ये है चित्र देवी, ठीक है बेटा। और इस चित्र को हमने देवता क्यों नहीं कहा? क्योंकि इस चित्र के माथे पर लाल बिंदी है, इससे हमें प्रतीत होता है कि ये किसी महिला या फिर देवी का चित्र है, ठीक है। इसके अंदर कुछ आपको ऐसे कुंडली बनी हुई दिख रही है, बड़ी आंत, छोटी आंत, कुंडलिनी शक्ति। और कहीं कहीं इस चित्र में अगर आप देखोगे तो आपको देखो यहाँ पर साइड में जो लिखा हुआ है तांत्रिक, है ना, एक श्री का चिन्ह है, है ना। इसके अलावा भट्ट लिखा हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर कुंडलिनी लिखा हुआ है, है ना। इसके अलावा देवी लिखा हुआ हमको नजर आ रहा है और, और ऊपर पता नहीं क्या ही लिखा हुआ है वो जो हम समझ नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो इस चित्र को अगर आप क्या देखोगे कि मतलब किसी तंत्र मंत्र पर आधारित इस चित्र को बनाया है। और इसके चित्रकार कौन है? ज्योति भट्ट, ठीक है। तो ज्योति भट्ट ने इस चित्र को किस आधार पर बनाया है? तो ज्योति भट्ट एक तांत्रिक कला पर आधारित चित्रकार हैं। देखो तांत्रिक और तांत्रिक कलाकार, इन दोनों में बड़ा अंतर होता है। तांत्रिक तो वो हैं भाई जो अपना भट्ट स्वाहा करते हैं, है ना, जादू टोना टोटका करते हैं, वो तो हो गए तांत्रिक। और जो उन भट्ट स्वाहा करने वालों पे या फिर तंत्र मंत्र करने वालों पे चित्र बनाते हैं वो कहलाते हैं तांत्रिक चित्रकार। तो ये तंत्र मंत्र करते नहीं थे, ये तंत्र मंत्र पर आधारित चित्र बनाते थे, ठीक है। तो यहाँ पर जो इन्होंने बनाया है वो लगभग बनाया है स्त्री के पेट के आसपास का चित्र, नाभि के आसपास का चित्र, ठीक है, जहाँ पर बड़ी आंत छोटी आंत लगभग होती हैं, वो वाला चित्र एक तरह से कुंडलिनी शक्ति यहाँ पर बनाने का प्रयास चित्रकार ने किया है। और क्या कहा जाता है कि जो महिला है उसके शरीर की जो शक्ति होती है वो पेट में नाभि के पास होती है, और जो पुरुष के शरीर की शक्ति होती है वो उसके हृदय के पास होती है, ठीक है। तो इसी चीज़ से प्रेरित होकर चित्रकार ने ये चित्र बनाया है। आ, मैं बार-बार चित्र बोल जा रही हूँ तो आप कंफ्यूज ना हैं, ये छापा चित्र है, ये कंफ्यूज नहीं होना है आपको चित्र और छापा चित्र में। तो चित्र का नाम है देवी।
और इसके चित्रकार हैं ज्योति भट्ट, जिनका पूरा नाम है ज्योति मानशंकर भट्ट। इन्होंने इस चित्र के लिए जो मीडियम यूज़ किया है वो है पीतल की प्लेट और इस चित्र को इन्होंने बनाया है 1965 से 1970 ईस्वी में। इसके अलावा ये वाला जो चित्र है आपका वो समकालीन आधुनिक काल का चित्र है। एचिंग तकनीक में ये बना है और आज की डेट में ये वाला चित्र राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। इस चित्र के बारे में यहाँ पर अगर हम देखें तो 1965-70 ईस्वी की कला अवधि में धातु निक्षारण विधि यानी कि एचिंग के द्वारा पीतल की सख्त सतह पर काले रंग की रेखाओं के माध्यम से इस चित्र को उत्कीर्ण किया गया है। इस चित्र में ज्योति मानशंकर भट्ट ने कुंडली जागृत करने की अलौकिक आनंद प्राप्त करने की ओर उस मानवीय प्रक्रिया को दर्शाया है जिसका वर्णन हिंदू धर्मशास्त्रों में व तांत्रिक विद्या में बहुत मात्रा में किया जाता है। मानव शरीर में विद्यमान तंत्रिका तंत्र जो मेरुदंड के विभिन्न भागों में विद्यमान ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों की व्याख्या करता है। इस चित्र में नाभि के पास स्त्रीयोचित शक्तियां यानी कि महिलाओं की शक्तियां तथा हृदय के पास पुरुषोचित शक्तियों का वास होता है, ये बताया गया है। मनुष्य अपने जप तप व योग क्रियाओं से इन कुंडलिनी शक्ति रूपी शक्तियों को जागृत करके तंत्रिका तंत्र के सहारे मस्तिष्क की ओर अग्रसर रखने का प्रयास करता है। कुंडलिनी के जागृत होने पर दुर्गा स्वरूप महाशक्ति के दर्शन होते हैं। यह शक्ति स्त्री की हो या पुरुष की, दोनों में ही बिना किसी भेदभाव के दिव्य ऊर्जा का संचार करती है। देवी के सिर के पास दोनों ओर लबमानों पर बनी आकृति उस विधान की व्याख्या करते हुए यहाँ पर दिखाई गई है। बेटा अब थोड़ा सा हम जान लेते हैं ज्योति मानशंकर भट्ट के बारे में। तो ज्योति मानशंकर भट्ट का जन्म भावनगर गुजरात में 1934 में हुआ था और इन्होंने सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा से Fine Art में डिप्लोमा किया और परास्नातक की डिग्री लेने के बाद इन्होंने सफल छापा चित्रकार और प्रसिद्ध फोटोग्राफर के रूप में ख्याति अर्जित की। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूँ परास्नातक क्या होता है। परास्नातक होता है स्नातक के बाद यानी कि बीए के बाद की, बैचलर ऑफ आर्ट के बाद की पढ़ाई जो कि मास्टर्स में होती है, जिसको अगर हम आर्ट फील्ड में करते हैं तो मास्टर ऑफ आर्ट, कॉमर्स में करते हैं तो master of commerce and science में करते हैं तो मास्टर ऑफ साइंस कहलाता है।
इसके अलावा ज्योति भट्ट जो थे वो पिकासो से और बेन निकोलस जो कि आर्टिस्ट थे पश्चिमी सभ्यता में, उनसे प्रभावित थे। इंटेगिलियो विधि से आकर्षक रचनाओं के मुद्रण में विशेषज्ञता ने इनको न केवल ख्याति दिलाई बल्कि बहुत से पुरस्कार भी इनको मिले। राष्ट्रीय पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया। और इनका जो एचिंग वर्क यानी छापा चित्र एचिंग के माध्यम से जो सर्वश्रेष्ठ निकल के आया वो यही वाला चित्र है देवी, जिसको आप लोग पढ़ रहे हैं। ध्यान से देखेंगे, ये है चित्र जिसका नाम है ऑफ वॉल्स या फिर दीवारों से सरोकार। चित्र को ध्यान से देखने पर इसमें एक महिला आकृति हमें दिखती हुई नजर आती है। तो इस महिला आकृति ने सफ़ेद परिधान पहना हुआ है और इसका चेहरा जो है वो नहीं दिखाया है चित्रकार ने। और साथ ही में एक व्यक्ति है जिसके पैर यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित किए हैं सिर्फ पूरे बॉडी में से। तो चित्र को देखकर ऐसा लगता है कि ये उस व्यक्ति का मृत शरीर है और ये जो महिला यहाँ पर बैठी हुई है ये इस व्यक्ति की पत्नी है। इसने सफ़ेद कपड़े यानी कि पति की मृत्यु के बाद जिस तरह से हमारी संस्कृति में परिधान है सफ़ेद वस्त्र पहनने का, तो ये विधवा के पहनावे को पहनकर यहाँ पर बैठी हुई है। और चेहरा नहीं दिखाने का मतलब यहाँ पर चित्रकार का ये हो सकता है कि वो जैसे कि हमारी हिंदू सभ्यता में माना जाता है कि पति की मृत्यु के बाद जो पत्नी होती है उसका लगभग पूरा का पूरा अस्तित्व ही जैसे ख़त्म हो जाता है। तो इस वजह से चित्रकार ने महिला के चेहरे पर डिटेलिंग नहीं की है, अस्तित्व विहीन सी उस महिला को यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित किया है। साथ ही पीछे जो कच्ची ईंटों की दीवार है उस दीवार पर कुछ चित्र चित्रकार ने बनाए हैं। तो उसको देख करके ऐसा लगता है कि महिला अपनी पुरानी स्मृतियों को याद कर रही है और एक चलचित्र सा पीछे उस दीवार पर चलता प्रतीत हो रहा है। पूरा का पूरा जो चित्र है वो लगभग काले और सफ़ेद रंग के संयोजन से यहाँ पर बनाया गया है। इस चित्र की बाकी डिटेल हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो चित्र का नाम है दीवारों से सरोकार, आप लोगों को पता ही चल गया होगा। चित्रकार हैं अनुपम सूद। कागज पर ये चित्र बनाया गया है और इसका समय है उन्नीस सौ बयासी ईस्वी। समकालीन आधुनिक काल का ये चित्र है और लिथोग्राफ टेक्निक से बनाया गया है। लिथोग्राफ बेटा एक लिथो एक पत्थर होता है जो छापा कला में प्रयोग लाया जाता है, पहले उस पर उत्कीर्ण किया जाता है चित्र जो बनाया जा रहा है। और ये वाला चित्र भी आपका राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। इस चित्र के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो अनुपम सूद ने उन्नीस सौ बयासी में लिथोग्राफ विधि से और फोटोग्राफिक प्रतिबिंब यानी कि जो दीवार पर पीछे आपको दिख रहा है ना, वो फोटोग्राफिक प्रतिबिंब का दिख रहा है। तो उसके मिश्रण से इस चित्र को बनाया है अनुपम सूद ने। और इस चित्र में जिस महिला को आप देखते हैं विधवा के परंपरागत सफ़ेद लिबास में, उसकी मुद्रा इन्होंने करुण मुद्रा बनाई है और उसके आगे उसका मृत प्रति के शरीर का केवल पहरों वाला भाग चित्रकार ने दिखाया है। पीछे की ईंटों की दीवार पर सफ़ेद रंग से जीवंत क्रियाओं के चित्र बने हुए हैं जो उसे याद दिलाते हैं कि एक समय था। उसे याद दिलाते हैं से मतलब उस महिला को याद दिलाते हैं कि एक समय था जब वह भी इन क्रियाओं का हिस्सा हुआ करती थी। उसके चेहरे को काले रंग से दिखाया गया है जो उसके अस्तित्व विहीन होने को दर्शाता है। अतः सामाजिक रूप से अब वह भी अपने पति की तरह मृत समान ही है। इस चित्र में कलाकार ने उस सच्चाई को उजागर किया है जो एक स्त्री के जीवन की विडंबना है। तो ये था इस चित्र के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब जान लेते हैं कि अनुपम सूद कौन थे। तो अनुपम सूद का जन्म दोस्तों 1944 ईस्वी में हुआ, पंजाब के होशियारपुर जिले में हुआ। इन्होंने दिल्ली के कॉलेज ऑफ आर्ट नई दिल्ली से डिप्लोमा लेने के बाद स्लेड स्कूल ऑफ लंदन से मुद्रण निर्माण की कला यानी कि छापा कला की शिक्षा ग्रहण की। इन्होंने इंटेगिलियो की कई विधा जैसे कि निक्षारण, dry point, silk screen, mezzotint व लिथोग्राफी में अनेक प्रयोग किए। इनका रंगीन इंटेगिलियो प्रिंट जिसका नाम है ऑटम, ऐसी कृति है जिसमें चेहरे पर चिंता के भाव प्रखर होते हैं। भाव भंगिमाओं से परिपूर्ण अनुपम सूद की रचनाओं में एडम और ईव तथा पुरुष और प्रकृति बहुत महत्वपूर्ण है। फोटो मैकेनिकल प्रक्रियाओं पर आधारित इनका जो प्रिंट है डायलॉग सीरीज में दिए गए हैं। कला क्षेत्र में इनके योगदान के लिए 1975 ईस्वी में राष्ट्रपति ने इन्हें सोने की पट्टिका पुरस्कार से भी सम्मानित किया है। ये जो कलाकार हैं ये आज भी कला के प्रति क्रियाशील हैं। तो देखा दोस्तों, ये हैं समकालीन आर्ट। बेटा ये है आपका चित्र आदमी, औरत और वृक्ष। तो सबसे पहले आप इस चित्र को देख लीजिए, ये है वृक्ष और यहाँ पर आदमी और औरत। ये एक बाग का दृश्य बेटा प्रतीत हो रहा है यहाँ पर, जहाँ पर दो, एक पुरुष है और एक महिला है, वो बैठे हुए हैं और आपस में एक दूसरे को निहार रहे हैं। दोनों आंखों में आंखें डालकर एक दूसरे से बातें करने का प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसा लगता है जैसे ये इन दोनों की फर्स्ट मीटिंग है। तो इसी चित्र को एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं।
आदमी औरत और वृक्ष चित्र के चित्रकार का नाम है के लक्ष्मणा गौड़ और ये चित्र भी कागज पर बना है। 1980 से उन्नीस सौ नवासी के बीच इसको इस चित्रकार ने बनाया है और जो ये चित्र है वो समकालीन आधुनिक दौर का ही है। एचिंग और एक्वाटिंग, एक्वाटिंट पद्धति में ये वाला चित्र बना है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तो अभी इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो इस छापा चित्र को के लक्ष्मणा गौड़ ने बनाया 1980 से 90 के बीच। मोव पेपर पर एचिंग एक्वाटिंट विधि से इसको चित्रित किया और उनके द्वारा बनाए गए छापा चित्रों में से ये उत्कृष्ट कृति है, यानी कि सुंदर कृति है। इन्होंने विभिन्न रंगों के संयोजन से वृक्षों को दिखाया है, उनकी डालियों को व पत्तों को चित्रित किया है। वृक्ष के नीचे एक सुसज्जित मतलब सजी हुई महिला बैठी हुई है, साड़ी व ब्लाउज पहने हुए दिखाई गई है। उसके बाल जूड़े की शक्ल में पीछे की ओर बंधे हुए हैं, दोनों हाथ आगे की ओर एक के ऊपर एक यानी एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। पास ही तीन वृक्षों के नीचे एक युवा पुरुष भी बैठा हुआ दिखाई देता है। दोनों एक दूसरे को हसरत भरी नजरों से देख रहे हैं, जो कि स्त्री पुरुष के बीच स्वाभाविक आकर्षण का प्रदर्शन यहाँ पर चित्रकार ने किया है। जहाँ पर वो बैठे हुए हैं चारों ओर छोटे फूलों वाले पौधे हैं। उनकी पत्तियों को कलाकार ने बारीकी से चित्रित किया है। ऊपर की ओर तीन वृक्ष के तने, डालियां व पत्तियां जिस तरह से आलिंगनबद्ध होते दिखाए गए हैं, उसी तरह की अनुभूति उस स्त्री व पुरुष के बीच हिलोरे लेती दिखाई पड़ रही है। हालांकि इन्हें मर्यादा की सीमा में समेटे हुए चित्रकार ने चित्रित किया है, फिर भी हृदय में उठ रहे संवेगों को उनके चेहरों, चेहरे व आंखों के भावों से स्पष्ट किया जा सकता है। तो बेटा अब जान लेते हैं कि के लक्ष्मणा गौड़ कौन है। तो इनका जन्म 1940 में आंध्र प्रदेश के निजामाबाद, निजामपुर में हुआ। आधुनिक भारत के मुद्रण चित्रकारों में से, यानी कि मुद्रण चित्रकार मतलब छापा चित्रकार, आप कंफ्यूज नहीं होंगे, मुद्रण का अर्थ छापा ही होता है। तो छापा चित्रकार में से एक हैं ये, और इन्होंने government college art and architecture Hyderabad से डिप्लोमा किया और उसके बाद आ गई ये महाराज सयाजी राव विश्वविद्यालय बड़ौदा से पोस्ट डिप्लोमा करने। कुछ समय तक इन्होंने हैदराबाद विश्वविद्यालय में परफॉर्मिंग आर्ट तथा Fine arts में अध्यापन यानी कि पढ़ाया भी। ये अपने चित्रों के माध्यम से प्रकृति, मनुष्य, पशु पक्षी तथा वनस्पति के बीच निरंतर चलने वाले सह संबंधों का संदेश देते रहते हैं, जो कि सहज रूप में इनके बीच सदियों से कायम है और आगे भी रहेगा। तो बेटा ये था आपका चैप्टर नंबर 13, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र।
तो ये वाला चैप्टर यहाँ पर इसी छापा चित्र के साथ मैं समाप्त कर रही हूँ। आशा करती हूँ बेटा आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें अगर आपको किसी तरह की कोई दिक्कत है, समस्या है, वीडियो में कुछ समझ नहीं आया है या कौन सी वीडियो आप और ज़्यादा जल्दी से देखना चाहते हो। और बेटा मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करना मत भूलना।